Hello everyone, welcome back to Manoranjan B. Bigg Boss 17 का ग्रैंड फिनाले हो चुका है और इस बार जीत हासिल हुई है Munawar Farooqui को। Munawar Farooqui की जीत से मन्नारा और अभिषेक दोनों ही बहुत ज्यादा खुश हैं, लेकिन एक कंटेस्टेंट यानी कि अंकिता ऐसी हैं जो अपनी हार के बाद बौखला गई हैं, जिन्हें अपनी हार का इतना ज्यादा सदमा लगा है कि उन्होंने इंटरव्यू देने से भी इनकार कर दिया। ये सब हम नहीं बल्कि कह रहे हैं नेटिजन। जी हाँ, bigg boss 17 में Munawar Farooqui के विनर बनने के बाद से ही Ankita Lokhande का चेहरा काफी ज्यादा उतरा हुआ है, बल्कि यूं कहें कि विनर बनने से पहले ही उनकी आंखों में आंसू थे। Ankita Lokhande कलर्स का चेहरा रही हैं और इतनी ज्यादा पॉपुलर हैं कि उनके फैंस उन्हें बहुत ज्यादा प्यार करते हैं। ऐसे में Ankita Lokhande को ये विश्वास था कि वो विनर बनेंगी और अगर वो विनर ना भी बन पाई तो कम से कम वो सेकंड पोजीशन पर तो रहेंगी ही। लेकिन जब टॉप फोर कंटेस्टेंट में से Ankita Lokhande को बाहर किया गया तो वो मुश्किल से अपने आंसू रोक पाई। Ankita Lokhande इस बात को हजम नहीं कर पा रही हैं कि मनारा उनसे ज्यादा पॉपुलर है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि Ankita Lokhande की जेठानी ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि ये काफी रॉन्ग डिसीजन था कि अंकिता को टॉप फोर में से ही निकाल दिया गया। अंकिता की जेठानी ने कहा कि या तो वो फर्स्ट पोजीशन पर रहती या फिर सेकंड, लेकिन इस तरह टॉप फोर में से उनको बाहर कर देना ये उनको समझ नहीं आया। तो वहीं अगर नेटिजन्स की बात करें तो नेटिजन्स का कहना है कि Ankita Lokhande अपनी हार के बाद बौखला गई हैं। एक्ट्रेस को इतना ज्यादा सदमा लगा है कि फिनाले के बाद उन्होंने मीडिया को पोज देने से भी इनकार कर दिया। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि Ankita Lokhande ठीक से चल भी नहीं पा रही थी। फिनाले के बाद Ankita Lokhande इतनी ज्यादा रोई कि जब वो सेट से बाहर आई तो उनकी आंखें भी बुरी तरह से सूज चुकी थी। वहीं मैक्सिमम नेटिजन्स का तो ये भी मानना है कि सच तो ये है कि अंकिता टॉप फोर में भी डिजर्व नहीं करती थी, लेकिन मनारा से हारना Ankita Lokhande को बिल्कुल भी नहीं भाया। आपको क्या लगता है कि अंकिता कौन से पोजीशन पर होनी चाहिए थी? कमेंट्स में जरूर बताइए। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए। बॉलीवुड और टीवी से जुड़ी हर खबर के लिए सब्सक्राइब कीजिए।